आज हम two important types of verbs के बारे में जानेंगे ओके तो जो टू इंपॉर्टेंट वर्ब्स हैं, वो एक होता है ट्रांजिटिव और दूसरा होता है इंट्रांजिटिव ओके एक होता है ट्रांजिटिव एंड दूसरा होता है इंट्रांजिटिव। अब Transitive verb क्या होता है तो ध्यान से सुनिएगा। किसी भी सेंटेंस में तीन चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी होता है। सबसे पहले होता है सब्जेक्ट, ओके, और दूसरा होता है वर्ब, और तीसरा होता है ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट, ओके। अब Transitive verb का क्या मतलब है? अगर किसी सेंटेंस में वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट को दर्शाया जाता है, ऑब्जेक्ट के बारे में कुछ कहा जाता है, तो वो Transitive verb होता है, ओके। एक एग्जांपल लेके चलते हैं, एक सेंटेंस बनाते हैं पहले। अब देखिए मैंने एक सेंटेंस बनाया, राज इज ईटिंग एप्पल। देखिए मैंने एक सेंटेंस बनाया, Raj is eating apple, okay. तो देखिए ये जो राज है ये आपका हो गया सब्जेक्ट, ओके, ये हो गया आपका सब्जेक्ट। अब ईटिंग वर्ब का मतलब होता है एक्शन वर्ड, मतलब जैसे खाना पीना, उठना सोना, जागना करना, ओके, उसको हम वर्ब बोलते हैं। तो ईटिंग आपका हो जाता है वर्ब, ओके। अब देखिए राज इज ईटिंग, राज खा रहा है, लेकिन क्या खा रहा है? Raj is eating apple, okay. मतलब जो ये लास्ट में आता है वर्ब के बाद, इसको हम ऑब्जेक्ट बोलते हैं, okay, object, subject verb object. जब एक सेंटेंस में वर्ब के बाद किसी ऑब्जेक्ट के बारे में कहा जाता है तो वो Transitive verb होता है, ओके। जैसे दूसरा ओके, देखिए अब शिला एक नाम है तो ये हो गया सब्जेक्ट। डांसिंग ये क्या हो गया, ये वर्ब हो जाता है क्योंकि वो नाच रही है, लेकिन कहाँ नाच रही है? स्टेज पे नाच रही है, तो ये हो गया ऑब्जेक्ट, ओके। होप आपको समझ में आ गया आ गया होगा। किसी भी सेंटेंस में अगर वर्ब के बाद कोई ऑब्जेक्ट के बारे में कहा जाता है, कहा गया है, तो वो Transitive verb होता है, ओके। Transitive verb का यही मतलब होता है Transitive verb का। अब दूसरा आता है Intransitive verb. अब Intransitive verb का क्या मतलब है? इसमें किसी भी सेंटेंस में वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट का होना ज़रूरी नहीं है। इंट्रांजिटिव सेंटेंस में वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट का होना बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। जैसे example, okay, Raj is playing, आपका ये राज हो गया सब्जेक्ट, ओके, प्लेइंग हो गया वर्ब। देखिए Raj is playing, Raj subject हो गया, प्लेइंग वर्ब हो गया, लेकिन इसके बाद कोई ऑब्जेक्ट नहीं है यहाँ पर, नो ऑब्जेक्ट, मतलब राज इज प्लेइंग ये भी एक सेंटेंस ही है, लेकिन ये कंप्लीट सेंटेंस नहीं है। राज खेल रहा है, लेकिन कहाँ खेल रहा है या क्या खेल रहा है इसके बारे में नहीं बताया गया है, तो ये Intransitive verb होता है। जैसे मंकी इज क्लाइंबिंग, जैसे मंकी आपका हो गया सब्जेक्ट, ओके, क्लाइंबिंग मतलब चढ़ना हो गया आपका वर्ब, लेकिन इसके बाद यहाँ पे ऑब्जेक्ट नहीं है तो ये हो जाता है इंट्रांजिटिव सेंटेंस। अगर किसी भी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट का जिक्र नहीं किया गया है तो वो हो जाता है इंट्रांजिटिव सेंटेंस। ओके, तो ये थे दो important types, types of verbs, transitive and intransitive verb. तो ट्रांजिटिव का आपको मैंने बता दिया, फिर से एक बार बता देता हूँ। Transitive verb का मतलब है जब किसी सेंटेंस में वर्ब के बाद आफ्टर वर्ब कोई ऑब्जेक्ट का जिक्र किया जाता है तो उसको हम ट्रांजिटिव सेंटेंस बोलते हैं। जैसे एग्जांपल यहाँ दे दिया था, Raj is eating apple, Raj subject हो जाता है, ईटिंग वर्ब हो गया, ईटिंग के बाद एप्पल आ जाता है ऑब्जेक्ट। राज इज ईटिंग, राज खा रहा है, लेकिन क्या खा रहा है, राज एप्पल खा रहा है, तो वो ऑब्जेक्ट है apple, Raj is eating apple. तो यहाँ पे देखिए intransitive verb, Raj is playing, Raj खेल रहा है। ओके, राज सब्जेक्ट भी है यहाँ पे, प्लेइंग वर्ब भी है यहाँ पे, लेकिन क्या नहीं, ऑब्जेक्ट नहीं है। ऑब्जेक्ट मतलब राज खेल रहा है, राज क्या खेल रहा है वो भी पता नहीं है, और राज कहाँ खेल रहा है इसका भी पता नहीं है। ओके, तो ये हो जाता है इंट्रांजिटिव वर्ब। तो होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट। तो होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा Transitive verb और Intransitive verb के बारे में। इसमें कोई भी सेंटेंस में थ्री चीज़ें, तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होता है, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट। ओके, तो होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को जरूर हिट कीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नए वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको जाए और आप मेरा वीडियो देख सके।
Thank you very much and have a wonderful day.